तो यह कहानी है अपनी साउथ इंडिया रोग ट्रिप के केड़ाद के लिए तर्स केर्ला के कुस्चल तांग में जिसका नाव है वार्कला ला वेर आड़ी अडिया ग्राट तो आज के कहानी भी से शूरू करते हैं । है सागन, वेलाम में बकियो ये अठागरो ने वीडियो पेदमनाबन टिम्पिल के लिए निकल रहे हैं उसके आगे हमें और जाना भी है कोवलम में जाके रुकने वाले आज तो लेट सी की कैसा होता है पॉर्नाव तो भी आर लिविंग फॉर थरेवंद्रम अब इतने दूर आये हैं तो सुचा यह भी करी लेते हैं अब जाएन आये हैं 2000 km कंप्लेट होगा है अपने अपने प्लाम की अगरिंग और 2000 km बच आए तो वी आर रिली है प्योप बॉरिट में तो बहुत कुश हू हूँ 2000 km चलाया भई तो मजा आगया इंग कोता है अभी अगली 2000 km भी खतम करते हैं खतम करते क्या हैं, enjoy करते हैं 2000 km पर सब तो we are all set to go to the Mandir, अभी हम लोग जो है साउथ नड़ा डिरेक्शन से आया है, मंदिर के चारो डिरेक्शन में, नड़ा मतलब डिरेक्शन या फिर पैसेज बोलता है, चारो साइड में एक एक पैसेज बना हुआ है, यहाँ पहुच के कुछ चीजे पता चली, जो मुझे लगत मंदिर में इंट्री करने के लिए आपको एक प्रॉपर अटायर पहना जरूरी है, पैंड की जगह पे मुंडू, याने की धोती और शर्ट की जगह पे अंगवस्त्रा, याने की दुपत्ता, जो ऑप्शनल है, फोर लेडिज इस सारी और अनी ट्राइशनल वेर, पार्ट इस रॉयल फेमिली से कोई प्रिंसेस आने वाले है, जिसके वज़े से दर्शन में थोड़ा लेट हो सकता है, बाकी जो मंदिरे में भी दीखाऊंगा या आपको, उसका इंट्री साउथ इंट्रेंस कैसा है, दक्षिन द्वार, दूसरी बात यह एक कैमरा जार नॉट अला मंदिर में जाने के लिए आपको इशर्ट उतारना पड़ता है, यह लोग आएंगे अभी कोलम निकलना है, बाके हम बढ़ते आगे, आज के अपने अगले डेस्टिनिशन कोलम के लिए, जहां हमारा एक दिन का स्टे होने वाला है, वैसे तो ट्रिवेंद्रम से कोलम का डिस्टेंस हार्डली 20 किलोमेटर है, और इसका बेस पार्ट की यह रास्ता समंदर के किनारे से ही चलता है, कोलम में एंटर करते ही, we started to see beauties around, सुंदर बीचेस, चोटे-चोटे पैक्ट रोड्स, on the way lighthouse, साथी में बीच पे कही वाटर स्पोर्स, कही रॉक फॉर्म स्ट्रक्चर्चर्स, और ब्यूटिफुल पोर्ट एरिया, इन शॉट कोलम के सारे कऱर दिख रहे थे, निकर आए गई है देखो, तो वी जस्ट रिच्ट कोवल, अभी यहारत थोड़ी का रावे, चेक-इन बारा का है, अफिछलो करना है, लेट सी क्या कर सकते है, तो हम लोग रुके, स्टेवेल नाम के प्रोपर्टी में, बट उसके आगे ही जो नजारे मिलते है, इस रियली अब इस रियली तक को मुझे कुछ पच्छा दिखा नहीं है, यहां पर लोग चिल कर रहे है, फॉरेनर्स है, सब लोग चिल कर रहे है, तो प्रेटिव है, खेर अभी प्लान तो यह है कि मैं करता है, और तब तक आप इन सिनेमेटिक्स का आनन लीजिए झालो चिल कर चा आनन लीजिए कर दो कर दो काम तो खतम कर लिया है, तो अभी हमने सोचा है, एक ब्यूटिफुल संसेट विटनेस करते हैं, वाइल वाकिंग ओन दिस बीच तो कोवलम बीच पे, you can expect a lot of fancy cafes hotels, restaurants serving good fresh macchi and local souvenir shop for all those handcrafted things, we also bought a few things to take back with us, फिर शाम में shopping कतम करके, we ended our day at one of the beach facing cafe, watching those splashing waves, beautiful lighthouse, जो रात में बहुत खुपसुरत दिखता है, and of course with some really good food, तो अभी ताइम कुछ हो रहा है, 9.44, आज का हमारा last night होने वाला केरला में, तो कोवलम से हम लुक और आगे निकलने वाला है, केरला ट्रिप तो successful रहा है, आगे का रेकता है, तो we are at this place called Malabar Cafe, जो एक दम बीच के opposite में ही है, और देखे हो गया है, खाने की रहा देख रहा है, भूग लगी है, नीम लग रही है, लेट सी कल से वेल, पाच बजे निकल ले है, मिलते फिर आप से तोने जाए लेखे है, तो चलो मिलते, रास्ते में, वेल, ट वस जस्टड़े अट कोलम, बट वी रियली हैड़ ग्रेट टाइम, ऐसा लग रहा है कि और दो तीन दीन होने चाहिए थे, पर क्या करें, मूव अन करना भी ज़रूरी है, अगले वीडियो में, जो अफ्कोर्स कन्या कुमारी का होने वाला है, होप यू गाइग दे वीडियो, इस देन डू हिट दा लाइक बटन शेयर विट ए फ्रेंद फैंबली जिनके सथ आप ये एक्सप्रेंस करना चाहोगे, अब्सक्राइब एक बटन करेंगे उन्हें सब्सक्राइब एक का है।